नमस्ते प्यारे बच्चों। Hindi भाषा की पाठ्य पुस्तक सारंगी की कार्यक्रम श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। लीजिए, एक बार फिर हम आए हैं कुछ अपनी कहने और कुछ आपकी सुनने। पता है, आज हम सुनने वाले हैं एक मजेदार कविता, गिरे ताल में चंदा मामा। सोचो, अगर चंदा मामा ही तालाब में गिर जाएं तो काली अंधेरी रात में चांदनी का पता कैसे लगेगा? भाई, चांद पर आपने अभी तक बहुत सारी कहानियां और गीत सुने होंगे। क्या आपने कभी चांद को तालाब में गिरते हुए या जाल में फंसते हुए देखा है? तो देर किस बात की, शुरू करते हैं एक ऐसी ही कविता जिसमें बेचारे चंदा मामा की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, फंसे जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा, कहीं नहीं थे चंदा मामा, कहाँ गए जी चंदा मामा। है ना मजेदार कविता? क्यों ना हम इसे एक बार और दोहरा लें। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, फंसे जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा, कहीं नहीं थे चंदा मामा, कहाँ गए जी चंदा मामा। कविता को सुनकर आपके मन में तरह-तरह के प्रश्न आए होंगे, जैसे चंदा मामा आखिर तालाब में कैसे गिर गए? मछुआरे ने चंदा मामा को कैसे जाल में कैद कर लिया? और सभी लोग अचंभित क्यों थे? जी हाँ, आप सही सोच रहे हैं। चंदा मामा ऐसे ही किसी के हाथ नहीं आने वाले। वो कभी ताल में दिखते हैं तो कभी पेड़ पर, कभी हमारे सिर पर आ जाते हैं, पर हाथ नहीं आते हैं। तो प्यारे बच्चों, कविता और उसके भाव को सुनकर मजा तो आ गया। अब जान लेते हैं कुछ ऐसे शब्द जो बढ़ाएंगे हमारी समझ। ताल, जिसे तालाब भी कहते हैं। यहाँ मछलियाँ और पानी में रहने वाले दूसरे जीव भी रहते हैं। Machuara, मछली पकड़ने वाला। चलिए अब समय है कविता की समझ को बढ़ाने का, जिसे जानेंगे हम शब्दों के खेल से। तो तैयार हो जाइए खेल के लिए। दिए गए वाक्य में अचंभा शब्द का सही प्रयोग हुआ है। चलिए पता लगाएँ। पहला वाक्य, यह देखकर अचंभा हुआ कि चाँद रात में दिखता है। अब ये भी कोई अचंभे वाली बात तो नहीं लग रही, चाँद तो रात में ही दिखता है। दूसरा वाक्य, यह देखकर अचंभा हुआ कि सूरज प्रकाश देता है। हम्म, मुझे तो लगता है ये कोई अचंभे वाली बात नहीं है, सूरज तो प्रकाश देता ही है। और आप बताइए। अगला वाक्य, यह देखकर अचंभा हुआ कि आधे मैदान में बारिश हुई और आधा मैदान सूखा रह गया। हाँ, ये तो अचंभे वाली बात है कि केवल आधे मैदान में बारिश हुई और आधा मैदान सूखा ही रह गया। क्या आपने कभी ऐसा होते हुए देखा है? हम्म, याद करो और अपने साथियों को बताओ। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वाक्य संख्या तीन में अचंभा शब्द का सही प्रयोग हुआ है। वैसे सोचो, इसका जवाब हम पहले ही दे चुके हैं। सोचो कहाँ दिया था? जी हाँ, जैसे मछुआरे के जाल में फंसे चंदा मामा को देखकर सभी अचंभित हो गए, परंतु ऐसा हुआ नहीं क्योंकि चंदा मामा को कोई नहीं छू सकता। तो हमसे इतने दूर आकाश में जो है। कविता में चंदा मामा के स्थान पर सूरज दादा को रखकर एक नई कविता बनाइए।
गिरे ताल में सूरज दादा, सबने देखा सबने देखा। फंसे जाल में सूरज दादा, सबने देखा सबने देखा। सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा। कहीं नहीं थे सूरज दादा, कहाँ गए जी सूरज दादा।
ये तो बहुत ही आसान हो गया। अब समय है कुछ मिलकर पढ़ने का, तो शुरू करते हैं। चाँद की रोटी पानी में आई, मछली फिर भी खाना पाई।
हुई ना एक मजेदार सी बात और हमारी कविता से भी मिलती जुलती। आप भी बनाइए एक ऐसे ही कविता जिसमें चांद, सूरज, रात या दिन का जिक्र हो। चलिए अब समय है कविता की समझ को जानने का। तो तैयार हो जाइए प्रश्नों के जवाब के लिए। सोचो और बताओ, चांद की रोटी किसे कहा गया है? सोचो, बताओ। मछली चांद की रोटी क्यों नहीं खा पाई? इन प्रश्नों के बारे में आप सोचते रहिए। उम्मीद है आज की कविता सुनकर मजा आया होगा। कविता को सुनकर आपके मन में जो भी बातें आई हैं उन्हें फटाफट अपनी कॉपी में लिखना शुरू कर दीजिए और अपने शिक्षक शिक्षिका को न केवल दिखाइए बल्कि सुनाइए भी, वे बहुत खुश होंगे। तो प्यारे बच्चों, आप इस तरह की तुकबंदियां करते रहिए और खो जाइए अपनी कल्पना की दुनिया में। फिर मिलेंगे एक रोचक कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।